दो वयस्क व्यक्ति जो अलग-अलग धर्मों से संबंधित हों, यदि सहमति से विवाह करते हैं तो यह उनका मौलिक अधिकार है। लेकिन कई बार इसमें प्रलोभन, भय और धोखाधड़ी जैसे मसले सामने आ रहे हैं। यहीं से बात शुरू हो जाती है एंटी कन्वर्जन लॉ की। नमस्कार, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं संस्कृति IAS यूट्यूब चैनल। आज हम बेहद संवेदनशील मुद्दा अंतर धार्मिक विवाह पर सुप्रीम कोर्ट के रुख को समझेंगे। साथ ही धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम और इससे जुड़े तमाम मुद्दों पर गहन विचार विमर्श भी करेंगे। सबसे पहले आपके लिए एक जरूरी सूचना है, इसे देख लीजिए। संस्कृति IAS परिवार जो है नव वर्ष पर अपने कोर्स पर आपके लिए एक बड़ा तोहफा लेकर के आई है और यह तोहफा जो है 5 जनवरी तक वैलिड है। और ये तोहफा है क्या? यह है कि आप जो कोर्स ले रहे हैं उस पर 20% तक की बड़ी छूट दी गई है। छूट किस किस कोर्स पे है जरा देख लीजिए। Online/Live कोर्सेज जो है इस पर 20% तक की छूट है। जो लोग Pendrive कोर्स ले रहे हैं 25% तक की छूट उनके लिए रखी गई है। साथ ही जो डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम ले रहे हैं उसमें प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही सेगमेंट आपको मिलेगा, उस पर भी 20% तक की छूट है। इस संबंध में आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो संस्कृति IAS की वेबसाइट पर आप विजिट कर सकते हैं। दिए गए नंबर पर आप कॉल करके या व्हाट्सएप करके भी जानकारी ले सकते हैं। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर, देखते हैं कि यह जो आज हमारा मुद्दा है यह चर्चा में क्यों है। देखिए, एंटी कन्वर्जन लॉ, आज हम इन चीज़ पे बात करेंगे और इस पे सुप्रीम कोर्ट का क्या कहना है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा not all religious conversions are illegal, Supreme Court remarks. ये दरअसल मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के एक मामले से उठ के आया है, तो मैं आपको मोटा मोटी एक बार इसकी घटना बता देता हूँ। दरअसल हुआ क्या, मध्य प्रदेश में दो वयस्क व्यक्ति जिन्होंने आपसी सहमति से विवाह की, वो दोनों अलग अलग धर्म के थे। जब उन्होंने शादी की तो उस पर मध्य प्रदेश जो सरकार है, पुलिस है, उस पर एक केस फाइल कर दी। अब ये केस क्यों फाइल की है इस पर हम चर्चा करेंगे कि आखिर ये मुद्दा क्यों आया। देखिए, मध्य प्रदेश धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम, अभी आप इतना जान लीजिए, यह जो विवाह था, मध्य प्रदेश सरकार का ऐसा मानना है कि इस जो मध्य प्रदेश धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम है इसके अगेंस्ट ये शादी था। कैसे था इस पे हम आगे चलेंगे। तो इस शादी के जो अधिनियम है इसके विरुद्ध ये शादी था उनका, तो वो पहुंच गए high court. Government high court जब जाते हैं तो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने इस चीज़ को सही मानते हुए सरकार से कहा कि ज़रूरी नहीं कि हर तरह के शादी पर आप ये नियम लागू करें। अब जब मामला खारिज हो गया तब मध्य प्रदेश सरकार अपनी याचिका लेकर के सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई और वहां पे जाके कही कि देखिए ऐसा है कि जो हमने यह कानून बनाया है उसमें एक सेक्शन हमने सेक्शन 10 रखा है, हम उसकी चर्चा करेंगे, और यह जो शादी हुई है वह सेक्शन 10 के विरुद्ध है, इसीलिए जो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का जजमेंट है उसको आप पलट दीजिए। सुप्रीम कोर्ट में ऐसा आर्गूमेंट दिया है मध्य प्रदेश की सरकार ने।
सुप्रीम कोर्ट इस बात को मानते हुए याचिका स्वीकार कर ली है और वहां से फिर ये पूरा मसला चल पड़ा है। तो यह एक बैकग्राउंड आप समझ गए कि हम आज इस चर्चा को किस तरह से आगे लेने वाले हैं, क्या इसका बैकग्राउंड है। अब हम चलिए इस पे चलते हैं। देखिए, दो जोड़े ने शादी की, जो मैंने बता दिया, लॉ मध्य प्रदेश धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम ये 2021 में आया हुआ है, ठीक है। एम पी एफ आर ए और धारा 10, ये जो सेक्शन 10 है, ये सेक्शन 10 कहता है इस लॉ का कि यदि कोई दो वयस्क व्यक्ति दो अलग-अलग धर्मों में है, अपनी सहमति से भी विवाह करना चाहता है, तो विवाह करने से 60 दिन पहले, ध्यान रखना है 60 डेज, 60 दिन पहले ही डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को इसकी जानकारी देनी पड़ेगी। यहाँ एक और बात रखा गया है, जो वयस्क व्यक्ति दोनों हैं जो शादी करना चाहते हैं, जो पक्ष हैं वो, और जो पुजारी जो शादी करवाएंगे वह भी सूचना दे किनको, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को, डीएम को सूचना दे। जैसे आप लोग यूपीएससी कर रहे हैं और डीएम बन गए तो आपके जिम्मे यह काम भी आ जाएगा, ठीक है। तो इसकी सूचना डीएम को देना है। अब डीएम तय करेगा, देखेगा वो चीज़ों को कि क्या यह जो शादी हो रही है वाकई सहमति से हो रही है, इसका कोई और उद्देश्य तो नहीं है, इसमें कोई ज़बरदस्ती तो नहीं की गई है, प्रलोभन तो नहीं दिया गया है। अगर डीएम को लगता है कि सारा मसला सही है तो फिर उस इस शादी को वह स्वीकृत कर देगा, फिर ये शादी हो सकती है। अभी जो हालिया मसला आया था उसमें इस जोड़े ने या पुजारी ने डीएम को यह जानकारी नहीं दी थी। यही सेक्शन 10 का जो है कि यह शादी सेक्शन धारा 10 के विरुद्ध है और यही मसला पूरा यहाँ उठ करके आया है। चलिए अब इस पे आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम 2021 है, इसको जरा डिटेल से देख लेते हैं कि इसका मुद्दा क्या क्या है। देखिए, यह अधिनियम जो आया है वह केवल विवाह के उद्देश्य से किए गए धर्मांतरण पर अंकुश लगाता है। आप जानते हैं बहुत सारे फिल्म स्टार भी हैं, बहुत सारे लोग हैं जो विवाह करने के लिए एक धर्म से दूसरे धर्म में अपना कन्वर्जन किए हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति हिंदू था लेकिन वह किसी मुस्लिम पक्ष से शादी करना चाह रहा है, तो अब उसको कन्वर्जन करना पड़ा अपने धर्म का। तो यह अधिनियम कहता है कि अगर आपका उद्देश्य सिर्फ विवाह है तो यह आपको सहमति नहीं देगा। देखिए, धर्म परिवर्तन के लिए किसी को मना नहीं है, हम इस पे डिटेल से चर्चा करेंगे कि हमारे संवैधानिक पहलू क्या है, आर्टिकल 25 क्या कहता है, इसको देखेंगे तो वहाँ मना नहीं है। लेकिन अगर धर्म परिवर्तन तब होना चाहिए जब आपका उस धर्म में आस्था हो। अगर आस्था नहीं है, मतलब सिर्फ यह है कि आप सिर्फ विवाह करना चाह रहे हैं इसीलिए कन्वर्जन किया है, तब मसला बन जाएगा, तब यह अधिनियम आपको रोकता है वहां पे। इसके मुख्य प्रावधान देख लीजिए कि अगर इस धर इस कानून को नहीं मानते हैं तब क्या-क्या हो सकता है। इसके सबसे पहले सेक्शन 10 को हमने देख लिया, अब सेक्शन 5 को देख लेते हैं। देखिए, यह अनुचित प्रभाव, जबरन, धोखाधड़ी या प्रलोभन देकर के यदि आप विवाह करते हैं किसी तरह से दूसरे धर्म में गैर कानूनी धर्मांतरण करते हैं, फिर विवाह करते हैं, तो आपको यह रोक लगाएगी, आप इसका ऐसा नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर करते हैं तो एक वर्ष से पाँच वर्ष का जेल भी हो सकता है आपको। और सामूहिक धर्मांतरण, देखिए यह मसला आप समझिए इस जगह पे मध्य प्रदेश की यह घटना है और मध्य प्रदेश में क्या हुआ है कि ईसाई धर्म के जो पादरी हैं उन पर लगातार यह आरोप लगता रहा है कि उन्होंने सामूहिक रूप से बहुत सारे जो वहाँ के पिछड़े तबके के लोग हैं, अनुसूचित जाति जनजाति हैं, उनका धर्म परिवर्तन कराया है, जिसका वहाँ के सामाजिक संगठनों ने विरोध भी किया था और इस बात के लिए वो सभी थाने थाना पे पहुँच गए कि आप पादरी को अरेस्ट कीजिए। तो ये बड़ा मसला हो गया था। तो इस कानून में इस चीज़ को भी जगह दिया गया है कि अगर सामूहिक धर्मांतरण होता है और उसका उद्देश्य कुछ और है, प्रलोभन है, भय है, उन सभी व्यक्ति की आस्था धर्म में नहीं है, तो पाँच से दस साल की जेल और एक लाख रुपये जुर्माने का भी प्रावधान है। ध्यान रखिए इसके अलावा भी इसमें बहुत सारे जुर्माने अलग-अलग लेवल पे अगर आप क्राइम पकड़े जाते हैं तो अलग-अलग जुर्माना और सजा तय किया गया है। इसमें क्या होगा, वारंट नहीं होगा, संज्ञेय अपराध इसे माना गया है, तो इसमें बिना वारंट की गिरफ्तारी हो जाएगी और बेल भी नहीं मिलेगा, गैर जमानती धारा लागू की जाएगी आप पे। और सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या है, पहले भी मध्य प्रदेश में ऐसा कानून था, उन्नीस सौ अड़सठ में ही मैं आपको बता दूँ कि मध्य प्रदेश के पास एक कानून ऐसा था जिसको मध्य प्रदेश धर्म स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ कहा गया था, लेकिन उसके जगह 2021 का यह कानून ले लिया। तब वो कानून जो है उन्नीस सौ अड़सठ का गौण हो गया। इसको बढ़ाते हुए इसमें एक प्रावधान ये जोड़ दिया गया कि पहले क्या था उन्नीस सौ अड़सठ वाले कानून में कि पीड़ित व्यक्ति जो भी है जिसका धर्म परिवर्तन करवाया गया है, मान लीजिए प्रलोभन देके भय से जबरदस्ती, तो वह शिकायत कर सकता था। अब मसला हुआ है कि इसमें जोड़ दिया गया 2021 के एक्ट में कि जो पीड़ित है वह तो शिकायत कर ही सकता है, लेकिन उसके अलावा उसका जो निकट संबंधी है, उसके जो रिश्तेदार हैं, उसके जो माता-पिता हैं, भाई हैं, या फिर कोई अन्य व्यक्ति जिसे इस बात की जानकारी है, वह भी जा कर के शिकायत कर सकता है। तो ये एक इंटरेस्टिंग पॉइंट और बहुत ही ज़रूरी विषय जो है इस लॉ में शामिल कर दिया गया है। शिकायत की जांच जब होगी तो सब इंस्पेक्टर या उससे ऊपर रैंक के अधिकारी द्वारा ही इस मसले की जांच की जाएगी। उसके बाद समझिए कि यह धर्म परिवर्तन होता क्या है। हमने लॉ को देख लिया, उसके प्रमुख बिंदु देख लीजिए। अब हम देखते हैं कि आखिर यह धर्म परिवर्तन होता क्या है। देखिए, अपने धार्मिक संप्रदाय को छोड़कर किसी अन्य धर्म में विश्वास को अपनाना या पालन करना। मान लीजिए कि मैं हिंदू हूँ, मान लेते हैं कि आप कोई मुस्लिम हो सकते हैं। अब मुझे कुछ समय बाद ऐसा लगा कि मेरा इंटरेस्ट जो है, दिलचस्पी है, वह इस्लाम धर्म में हो रहा है, यानी कि इस्लाम के प्रति मेरी आस्था बनी या सिख धर्म के प्रति मेरी आस्था बनी, मुझे इसमें विश्वास जगा, तो मैं हिंदू धर्म को छोड़कर इस्लाम धर्म को अपना लूंगा।
अगर ऐसा करते हैं तो किसी को कोई समस्या नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने भी इस पर कोई समस्या नहीं कहा है। हमारे संविधान में जो आर्टिकल 25 से 28 कहा गया है वह भी इसको मान रही है, हमें धार्मिक स्वतंत्रता की आज़ादी देती है, मौलिक अधिकार है हमारा। लेकिन इसका उद्देश्य आस्था ना हो करके अगर कोई प्रलोभन की चीज़ें हैं या मुझे लगता है इससे मुझे कुछ फायदा होगा, वैवाहिक उद्देश्य है, तब जाके समस्या होगा। तो धर्म परिवर्तन की स्थिति को आप समझ लीजिए। और उसके बाद देख लीजिए धर्मांतरण विरोधी कानूनों की आवश्यकता क्यों आखिर पड़ गई है। जो चर्चा हम बार-बार कर रहे हैं कि इसका उद्देश्य है धोखे से हुए विवाह को रोकना। हाल ही घटना आप देख रहे होंगे अखबार में, न्यूज़ चैनल पे लगातार इस तरह की बातें आ रही है कि कोई लड़का जो है किसी लड़की को बरगला करके, प्रलोभन दे करके, ज़बरदस्ती या शादी का वादा करके उससे वैवाहिक संबंध स्थापित करता है। फिर बाद में समस्याएँ खड़ी होती है, जिसको पॉपुलर शब्द में आप जान रहे होंगे कि लव जिहाद तक कहा गया है। इसके लव जिहाद जैसे शब्द जो हैं कई हाई कोर्ट ने खुद बोला है। तो ऐसे मसले जब सामने आ रहे हों समाज के समक्ष, तो शासन प्रशासन के लिए ये आवश्यक हो जाता है कि इन मसलों का समाधान करे पब्लिक इंटरेस्ट को देखते हुए। तो इसका एक धोखे से विवाह को भी रोकना है और जो जबरन धर्मांतरण कराया जा रहा है कई जगह, ईसाई मिशनरीज पे कई जगह आरोप लगे हैं कि अनुसूचित जाति जनजाति वर्गों को वो जबरन धर्मांतरण करवाती है। आपने कुछ समय पहले ही पंजाब का मसला भी सुना होगा। पंजाब में जो बहुत सिख लोग हैं या वाल्मीकि समुदाय के जो लोग हैं उनका धर्म परिवर्तन बड़े स्तर पे कराया गया, जिस पे कई रिपोर्ट भी आई है भारत सरकार की भी, कई अलग-अलग जो संस्था है उनका, तो उसको भी आप ध्यान में रखिए। इसका संवैधानिक प्रावधान जरा समझ लेते हैं कि क्या है, कहाँ पे हमें हमारे संविधान में धार्मिक स्वतंत्रता की आज़ादी हमें कहाँ दी गई है, इसको हम देखते हैं। देखिए संविधान का आप आर्टिकल 25 से 28 तक यह हमारे धार्मिक स्वतंत्रता की बात करता है, ठीक है। इसमें जो 25 है, आर्टिकल 25 जो कहता है वह हमें संविधान धर्म को मानने, प्रचार करने, अभ्यास करने की स्वतंत्रता की गारंटी देता है। यानी कि मैं किसी भी धर्म को मान सकता हूँ, उसका प्रचार प्रसार कर सकता हूँ, उसकी पूजा पाठ कर सकता हूँ, उसमें पूरी आस्था रख सकता हूँ। यह आर्टिकल 25 हमें इसकी इजाज़त देता है। लेकिन यहीं पे इस बात को समझना है कि कोई भी व्यक्ति अपने धार्मिक विश्वासों को जबरन थोपने का काम नहीं करेगा, किसी और पर मजबूर नहीं कर सकता है। अगर ऐसा करता है तो वह गैर संवैधानिक होगा, ठीक है। भारत में धर्मांतरण विरोधी कानूनों की स्थिति देख लीजिए एक बार। देखिए, यूँ तो केंद्रीय स्तर पे, भारत सरकार के स्तर पे आप देखेंगे, राष्ट्रीय स्तर पे इस तरह की कोई कानून नहीं है, लेकिन केंद्र सरकार हालिया घटनाओं पे आप नज़र अगर डालते हैं और राजनीति की समझ रखते हैं, सामाजिक सरोकार की समझ रखते हैं, तो आप समझेंगे कि केंद्र सरकार की इस पे सहमति रहती है। कई राज्यों ने भी इस पे अपने अपने कानून लाए हैं, वो हम देखेंगे। कोई भी केंद्रीय कानून नहीं है, लेकिन आप देखेंगे उन्नीस से ही, आज़ादी के बाद से ही कई जो है निजी बिल पेश किए गए हैं, जो लोकसभा में है, कई सदस्य अपने तौर पे उसको बिल को पेश किए हैं, लेकिन यह बिल पास नहीं हो पाया है। ठीक है, अब देखते हैं हम कि किन किन राज्यों में यह कानून ऑलरेडी बना हुआ है, धर्मांतरण विरोधी कानून है। किन किन राज्यों में जरा देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहले जो ये कानून बना था वह उड़ीसा में बन गया था। उड़ीसा में कब आया था? उन्नीस सौ सड़सठ में ही हो गया था उड़ीसा में सबसे पहले। और मध्य प्रदेश में उन्नीस सौ अड़सठ में होता है ये कानून। मैंने पहले ही बताया था कि मध्य प्रदेश में ऑलरेडी उन्नीस सौ अड़सठ में एक कानून था जिसका नाम था मध्य प्रदेश धर्म स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ, लेकिन बाद में 2021 में इसमें और विस्तार कर दिया गया, इसमें कुछ बदलाव किए गए, जिसमें आप देख रहे हैं सेक्शन 10 जोड़ा गया था। इसमें एक सेक्शन 10 जोड़ दिया गया। सेक्शन 5 से तय किया गया कि सजा कैसे होगा और सेक्शन 10 में इसकी प्रकृति बताई गई। ये पूरा जो मसला है अभी सुप्रीम कोर्ट में गया है वो सेक्शन 10 को लेकर के है, तो इसको ध्यान रखना है। तो ओडिशा में है ऑलरेडी है, मध्य प्रदेश में है, झारखंड में धर्मांतरण के काफ़ी मुद्दे आए, वहाँ भी ये कानून है, और अरुणाचल प्रदेश में है। उसके बाद आप छत्तीसगढ़ में देखेंगे, हिमाचल प्रदेश में ऑलरेडी है, उत्तराखंड में है और गुजरात में है। ध्यान रखिए ये आठ राज्य ऐसे हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में अध्यादेश ऑलरेडी इस पर लागू हो चुका है, लेकिन वहां भी कानून का रूप नहीं लिया है, लेकिन काम चल रहा है वहां पे। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट का मत क्या है इस पे। अगर जबरन धर्मांतरण होता है, इस बात को सही से समझ लेना है कि सहमति से अगर धर्म परिवर्तन होता है, मेरी आस्था है तब तो किसी को कोई दिक्कत है ही नहीं, आपका मौलिक अधिकार है ये, संविधान का आर्टिकल 25 आपको ये अधिकार देता है। लेकिन जबरन जब होता है, प्रलोभन देकर के होता है, तब मसला खड़ा होता है। उन्हीं चीज़ों को रोकने के लिए ये सारे कानून बनाए हैं अलग-अलग राज्यों ने, और उस पर सुप्रीम कोर्ट क्या कह रही है उसको समझ लीजिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि दोनों से ही, केंद्र से भी और राज्य सरकार से भी, कि देखिए इस तरह के मसले जो हैं समाज में बढ़ते ही जा रहे हैं और ये सामाजिक ताना बाना को जो है बर्बाद कर रहा है, आपसी मतभेद पैदा कर रहा है समाज के अलग-अलग वर्गों में। तो इसीलिए इस पर क्या कीजिए, कड़े कदम उठाइए, कड़ाई से इस पर काम कीजिए, इसकी जांच कीजिए, इसकी रोकथाम कीजिए। और संवेदनशील मुद्दा सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, क्योंकि एक ऐसा मुद्दा है, आप देखते होंगे काफ़ी दंगे फसाद तक हो जाते हैं इस मुद्दे को लेकर के। गरिमामयी जीवन की बात की गई है और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि व्यक्ति के धार्मिक स्वतंत्रता पर भी असर पड़ता है। गरिमामयी जीवन को जरा मैं आपको बताऊं, आपने आर्टिकल 21 को समझा ही होगा, राइट टू लाइफ की बात करता है ये, ठीक है, जीवन का अधिकार हमारा मौलिक अधिकार है। इसको एक्सप्लेन करते हुए आधार अधिनियम की जब बात आई थी, सुप्रीम कोर्ट ने इसको एक्सटेंड किया, इसको आगे विस्तार करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इस पे बहुत सारी बातें कही और उसमें डिग्निटी ऑफ लाइफ की बात की गई, गरिमामयी जीवन की बात की गई, तो उसके अंतर्गत यह मसला भी आ जाएगा।
सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ भी कहा, लेकिन यह भी समझ लीजिए कि हर धर्म परिवर्तन को राज्य ये ना समझे कि ये अवैध ही है। वहीं आर्टिकल 25 की चर्चा करते हुए कि अगर सहमति से है, उसका उद्देश्य सही है, फिर तो ठीक है, लेकिन आप हर धर्म परिवर्तन को इसको जोड़ के मत देखिए कि अवैध ही है। एक केस है, उस केस की मैं आपको चर्चा करता हूं यहाँ। Sarla Mudgal case versus Union of India, उन्नीस सौ पंचानवे का ये केस है, ठीक है। इस केस स्टडी को जरा देखते हैं, सरला मुदगल केस को। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि यदि कोई व्यक्ति, मान लीजिए कि एक एग्जाम्पल से मैं आपको बता देता हूं, कोई व्यक्ति हिंदू है, ठीक है, उसने ऑलरेडी शादी कर रखी है, वह चाहता है कि अब मैं एक से अधिक विवाह करूं, लेकिन हिंदू मैरिज एक्ट में इसकी प्रावधान है नहीं। फिर वो क्या करेगा, वह अपना कन्वर्जन जो है मुस्लिम धर्म में करा लिया, ठीक है। अब मुस्लिम में क्या है, बहु विवाह प्रथा है, तो चार शादी तक वो कर सकता है। अब समझ लीजिए, तो वह हिंदू था पहले, हिंदू था, उसने एक शादी कर रखी है, वह चार एक से अधिक विवाह करना चाह रहा है, तो उसने अपना कन्वर्जन इस्लाम में कर लिया और अब वो शादी कर रहा है। तो क्या यह धर्म परिवर्तन जो है, कन्वर्जन है, वो सही है? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं सही है। अब आप कहेंगे कि अभी तो आप कह रहे थे आर्टिकल 25 की बात कर रहे थे इतने जोर शोर से, आप कह रहे थे कि धार्मिक स्वतंत्रता की बात कह रहा है हमारा संविधान, फिर ये कैसे? तो सुप्रीम कोर्ट ने इसमें एक तर्क दिया। वो तर्क समझने की जरूरत है राज्य सरकार को भी, केंद्र सरकार को भी और बाकी लोगों को भी, संवैधानिक बात है। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने तर्क दिया कि मंशा देखिए कि क्या है। अगर इस व्यक्ति की आस्था इस्लाम में थी, फिर अगर कन्वर्जन करता है तो आर्टिकल 25, लेकिन इस व्यक्ति की आस्था इस्लाम में नहीं है, यह व्यक्ति तो शादी अधिक करना चाह रहा है, यह फायदा देख रहा है उस कन्वर्जन का, तो आस्था नहीं है, इसीलिए अगर ऐसा कर रहा है तो यह क्या होगा, अवैध हो जाएगा, यहां अवैध हो जाएगा ये। तो इस केस में यह चीज सरला मुदगल केस उन्नीस सौ पंचानवे जो वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया था, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने इसे बहुत अच्छे से क्लेरिफाई किया था। तो इस केस को आपको ध्यान रखना है, यह आपको अच्छे से इस मुद्दे को समझने में लाभ करेगा। अब देखिए, कानूनों से संबंधित मुद्दे क्या हो सकते हैं। देखिए, बल, धोखाधड़ी, प्रलोभन जैसे शब्दावलियां जो है वह अनिश्चित और अस्पष्ट है। कैसे तय करें हम कि कोई व्यक्ति जो है प्रलोभन दे रहा है? ये ऐसी बात तो है नहीं कि फैक्चुअल है, समझ जाएंगे। तो ये बड़ी मुश्किल स्थिति आ जाती है कि कैसे माने कि कोई व्यक्ति कह रहा है कि नहीं मैंने धोखा नहीं दिया है प्रेम में, अगला पक्ष कह रहा है नहीं मुझे धोखा मिला है, मैं तो इसे प्रेम करती थी।
अगला कह रहा है कि नहीं, हमारी ऐसी कोई बात हुई नहीं थी। ऐसे मसले समाज में आप देख रहे हैं, केस हो रहा है, तो ये कैसे तय करे कि किसने धोखा दिया किसने नहीं धोखा दिया? अब पुलिस क्या यही करते रहेगी? तो ये मसला हो जाता है। प्रलोभन जैसी ऐसी बातें और भी बहुत शब्दावलियां हैं इसमें जो शासन प्रशासन के समक्ष आते रहते हैं समय समय पर, उसे तय करना मुश्किल हो रहा है। तो बातें इस पे भी की जा रही है, बहुत सारे विधि विशेषज्ञ जो हैं इसको क्लियर करने की कोशिश में लगे हुए हैं। अब देखिए, भारत जो हमारा है एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, हमारे प्रस्तावना में भी उल्लेखित है, हमारे शान से बात कहते भी हैं। तो कहा जा रहा है कि अगर इस तरह की स्थिति बनती है, अगर ये कानून बनते हैं, तो क्या भारत की धर्मनिरपेक्षता, या हिंदी में उसे पंथ निरपेक्षता कहते हैं, ज़्यादा वो सहज होता है, स्पष्ट होता है, तो भारत की धर्मनिरपेक्षता या पंथ निरपेक्षता पर यह कानून चोट नहीं कर रहा है, इसे समझने की बात है। तो एक मत के लोग हैं, वो कहते हैं कि देखिए इस तरह के कानून जो अगर आप लागू करते हैं, राज्यों से कह रहे हैं, तो भारत के जो आपकी जो मौलिक विचार है भारत का, धर्मनिरपेक्ष जो सिद्धांत है भारत का, उस पर आप चोट कर रहे हैं। यहीं पे एक बात समझना है, सुप्रीम कोर्ट की वही बात है कि यहाँ इस कानून के लाने का मसला, मुद्दा यह नहीं है कि भारत के धर्मनिरपेक्षता को रोकना। इसका लाने का कारण यह नहीं है कि किसी भी व्यक्ति की धार्मिक स्वतंत्रता का हनन करना, बल्कि इसका इसका लाने का उद्देश्य यह है कि जबरन यदि कोई धर्म परिवर्तन करवाता है, प्रलोभन दे के करवाता है, भय दिखा के करवाता है, तो उसको रोकना। यानी कि गलत तरीके से अगर धर्म परिवर्तन हुआ है तो उस पर कानून काम करे, उसको रोके, उस पर सजा का प्रावधान है। तो इसको समझ लेना, इस तर्क का एक अगला तर्क जो है वो मैंने आपको बताया है। और राजनीतिक मुद्दा तो बनता जा रहा है, क्योंकि धर्म परिवर्तन जैसे मुद्दे जो होते हैं, ये लव जिहाद मैंने आपको बताया, इस तरह के जो मुद्दे होते हैं राजनीति को सबसे ज़्यादा सूट करता है। तो धार्मिक मुद्दा अब राजनीतिक मुद्दा बनता जा रहा है। चुनाव में जो पार्टियां होती है, सत्ता पक्ष हो गया, विपक्ष हो गया, इस मुद्दे को बहुत जोर शोर से भुनाने का प्रयास भी करती रहती है। और इसमें क्या होता है कई बार कि मूल भावना जो है, मूल मुद्दा जो है जिस पे बहस होनी चाहिए, वह कहीं पीछे छूट जाता है और राजनीतिक लाभ लेने के लिए ऐसी बातें समाज में आगे बढ़ते रहती है और समाज का ताना बाना टूटता रहता है। तो इस बात को भी ध्यान से समझना है। मैंने इन सब बातें कर ली। अब आप United Nation Universal Declaration of Human Rights, एक संस्था है यूनाइटेड नेशन की, वह भी जो रिलीजन कन्वर्जन है उसको ह्यूमन राइट्स मानती है कि कोई व्यक्ति को यह अधिकार है कि वो अपना धर्म परिवर्तन करना चाहे तो कर सकता है। निश्चित तौर पे आप बहुत सारे एग्जाम्पल देख रहे होंगे कि कई धर्म के परिवर्तन जो रहे हैं, धर्म को चलाने वाले, उन्होंने अपना धर्म परिवर्तन किया है, नए धर्म की स्थापना की है, तो ये राष्ट्रीय स्तर पर, वैश्विक स्तर पर होता रहा है, तो उसको ह्यूमन राइट्स के तौर पे देखा गया है। लेकिन मसला यही है कि ह्यूमन राइट्स जो है सिर्फ एक व्यक्ति का नहीं है, दूसरे पक्ष का भी देखना है कि अगर दूसरे पक्ष को जबरन उसका धर्मांतरण किया गया है या धोखाधड़ी से किया गया है तो उसका भी ये मौलिक अधिकार बन जाता है। बस इस बात को आपको ध्यान रखना है। और ये जो एंटी कन्वर्जन लॉज होते हैं, ये इसका उद्देश्य यह नहीं है कि फ्रीडम ऑफ रिलीजन को जो है उसका हनन करना, बस, बल्कि इसका जो लक्ष्य है वह यह है कि ज़बरदस्ती अगर इस तरह के काम किए गए हैं उस पर रोकथाम करना, उसको रोकना और सही तरीके से चीज़ों को आगे बढ़ाना। तो आज हमने जितना चर्चा किया है उस चर्चा से संबंधित एक प्रश्न भी आपके लिए, लिए लेकर के आए हैं और प्रश्न जो है प्रीलिम्स का है, ठीक है। आपको इन कथनों पर विचार करना है। तीन कथन दिए गए हैं। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के भाग तीन में वर्णित है। मैं कीवर्ड बताता चलूंगा, जवाब नहीं दूंगा, तो आपको ध्यान से समझना है। देखिए भाग तीन, मैं आपको एक हिंट के लिए बता देता हूं कि भाग तीन जो है हमारा वह मौलिक अधिकार का चैप्टर है, ठीक है, संविधान में। तो आपको एक हिंट मिल जाएगा यहाँ से, हमने इसकी चर्चा की है। अनुच्छेद 25 से 28 ये मैंने बताया है तक इसका वर्णन किया गया है। किसका वर्णन? ये धार्मिक स्वतंत्रता का, ठीक है। भारतीय संविधान के अनुसार जबरन धर्मांतरण कुछ परिस्थितियों में, ध्यान रखना है, कुछ परिस्थितियों में स्वीकार है। क्या ये सही बात है या गलत बात है, वो आपको देखना है कि संविधान इसे स्वीकार करती है। ये दोनों स्टेटमेंट सही है गलत है, उसके आधार पे सही कथन का चुनाव करना है। चार विकल्प आपके लिए दिए गए हैं। एक है केवल एक, बी है केवल तीन, सी है केवल तीन और एक, डी है केवल एक और दो। इसमें जो भी आपको सुटेबल लगे उसे आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। आपका इस मसले पे क्या विचार है, क्योंकि अभी ये केस याचिका स्वीकार किया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट इस पे आप आगे बहस करेगी। आप क्या सोचते हैं इस मुद्दे पर, क्या और सरकारों को करना चाहिए, आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। किस टॉपिक पर और आपको वीडियो चाहिए यह सुझाव भी दीजिए। मैं उम्मीद करता हूँ आज मैंने जितना भी इस टॉपिक पर चर्चा किया है वह आपके पठन पाठन को समृद्ध बनाने में सहायक सिद्ध होगी। अगले टॉपिक के साथ जल्द आपसे मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।